हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। Delhi Development Authority की तरफ से बहुत ही बढ़िया नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। जूनियर इंजीनियर के पोस्ट में वैकेंसी रिलीज हुई है, अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकली हुई है, इसी के साथ असिस्टेंट डायरेक्टर एंड और भी कई पोस्ट में वैकेंसी निकली है। तो आइए जानते हैं अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगी, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या है एंड सैलरी कितनी मिलेगी, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आज से स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि इलेवन जून से स्टार्ट हो चुकी है एंड अप्लाई करने की लास्ट डेट टेंथ जुलाई रहेगी। और अगर बात करें ऑनलाइन एग्जाम की तो ऑनलाइन एग्जाम एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर के बीच होगा। अप्लाई करने का सारा प्रोसेस ऑनलाइन है, आप डायरेक्टली Delhi Development Authority की official website W W W dot D D A dot G O V dot in website पर जाकर रजिस्टर कर सकते हो। वैकेंसीज की बात करें तो असिस्टेंट डायरेक्टर लैंडस्केप के पोस्ट में लेवल टेन का पे स्केल आपको मिलेगा, ग्रुप ए की पोस्ट है। अप्लाई करने की मैक्सिमम एज थर्टी फाइव ईयर्स, अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो एसेंशियल है, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा किया हुआ है लैंडस्केप आर्किटेक्चर में, या इसी के साथ आपने डिग्री की हुई है आर्किटेक्चर में, या फिर अगर आपने बैचलर्स डिग्री की हुई है बोटनी में, या अगर आपने एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर की हुई है एंड आपके पास एटलीस्ट वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। टोटल एक वैकेंसी निकली हुई है। अगली वैकेंसी निकली है जूनियर इंजीनियर सिविल की ग्रुप बी की पोस्ट है, लेवल सिक्स का पे स्केल आपको मिलेगा। अप्लाई करने की मिनिमम एज एटीन ईयर्स है मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन ईयर्स है। और कैटेगरी में अगर आप आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है सिविल में तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। यहाँ कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। टोटल 220 वैकेंसीज रिलीज हुई है। अगली वैकेंसी निकली है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की लेवल सिक्स का पे स्केल आपको मिलेगा। ये भी ग्रुप बी की पोस्ट है। Minimum age eighteen years and maximum twenty seven years है। कैटेगरी में अगर आप आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है इलेक्ट्रिकल में या मैकेनिकल में तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। टोटल थर्टी फाइव वैकेंसीज रिलीज की गई है। अगली वैकेंसी है प्रोग्रामर की, ये भी ग्रुप बी की पोस्ट रहेगी। लेवल सिक्स का पे स्केल आपको मिलेगा। अप्लाई करने की मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है। अगर आपने इंजीनियरिंग की हुई है computer science, computer engineering, electronics में, या फिर आपने मास्टर्स डिग्री किया हुआ है कंप्यूटर कंप्यूटर एप्लीकेशन में, या फिर अगर आपने बी लेवल एग्जामिनेशन पास किया हुआ है department of of department of electronics accredited of computer course, अगर आपने ये किया हुआ और इसके साथ आपके पास मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। और यहाँ टोटल टू वैकेंसीज रिलीज की गई है। अगली वैकेंसी निकली है जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिशियल लैंग्वेज में, ग्रुप बी की पोस्ट रहेगी। लेवल सिक्स का पे स्केल आपको मिलेगा। अप्लाई करने के मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है। अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है हिंदी में with English as a subject, या फिर अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है इंग्लिश में with Hindi as a subject and इसी के साथ आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट कोर्स है, सर्टिफिकेट आपने किया हुआ है या कोई कोर्स किया हुआ है translation from Hindi to English, या फिर आपके पास टू ईयर्स का एक्सपीरियंस है ट्रांसलेशन में, तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। यहाँ टोटल सिक्स वैकेंसीज रिलीज की गई है।
अगली वैकेंसी है प्लानिंग असिस्टेंट की, लेवल सेवन का पे स्केल आपको मिलेगा। अप्लाई करने की मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स है। कैटेगरी में आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलता है। अगर आपने बैचलर्स डिग्री की हुई है प्लानिंग आर्किटेक्चर में तो आप यहाँ अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। यहाँ कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। टोटल फिफ्टीन वैकेंसीज रिलीज की गई है। अब अगर बात करें कि फाइनल ईयर कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, तो देखिए यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है, अगर आपकी रिजल्ट फाइनल ईयर की रिजल्ट, फाइनल सेमेस्टर की रिजल्ट टेंथ जुलाई 2022 के पहले तक रिलीज हो जाती है तो फिर आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो, तो आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। देखिए यहाँ ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों ही अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यहाँ आपको one thousand rupees application fee pay करना होगा, लेकिन अगर आप S C, S T, P W D या एक्स सर्विसमैन हो तो आपको कोई फीस पे नहीं करना होगा। एग्जामिनेशन सेंटर दिल्ली एनसीआर में रहेगा। चलिए बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ आप सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हो। जूनियर इंजीनियर सिविल की सिलेक्शन प्रोसेस मैं आपको बता दे रहा हूँ। सिंगल स्टेज ऑनलाइन एग्जाम होगा, बस आपको एक सिंगल एग्जाम देना है, कोई इंटरव्यू वगैरह कुछ नहीं होगा। डायरेक्टली उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कॉल किया जाएगा। The question paper shall be of two hours duration of 120 marks consisting of 120 questions, objective type questions. Objective type questions सारे आपसे पूछे जाएंगे। टोटल 120 क्वेश्चंस रहेंगे, 120 मार्क्स का एग्जाम होगा, जिसके लिए आपको टू आवर्स का टाइम मिलेगा। सिलेबस की बात करें तो आपके रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन से, यानी कि सिविल, जैसे जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए सिविल से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए इलेक्ट्रिकल से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो वो क्वेश्चंस रहेंगे। उसके साथ ही साथ reasoning, quant, general awareness and English से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको स्कोर करना होगा ऑनलाइन एग्जाम में। अनरिजर्व को मिनिमम फोर्टी परसेंट स्कोर करना होगा, एस सी एस टी को thirty percent and O B C E W S को मिनिमम थर्टी फाइव परसेंट स्कोर करना होगा। देखिए Delhi Development Authority की जॉब है तो आपकी पोस्टिंग हमेशा दिल्ली में ही रहेगी, कोई ट्रांसफ़र वगैरह आपका नहीं होगा। हालांकि जो इंटरनल इसके जो ब्रांचेस रहेंगे वहाँ पे आपके ट्रांसफ़र होंगे, लेकिन दिल्ली में ही आप रहोगे, दिल्ली एनसीआर रीजन में ही आप रहोगे। टू ईयर्स का प्रोबेशन पीरियड आपको सर्व करना होगा सिलेक्शन के बाद, और ये परमानेंट जॉब है। देखिए यहाँ इन्होंने क्लियरली सिलेबस मेंशन कर दिया है, पूरा डिटेल सिलेबस है। असिस्टेंट डायरेक्टर लैंडस्केप की यहाँ सिलेबस आप देख सकते हो। अगर हम बात करें सिविल के पोस्ट में, जूनियर इंजीनियर सिविल के पोस्ट में सिलेबस क्या रहेगी, तो यहाँ आप देख सकते हो सिविल इंजीनियरिंग से पूरी सिलेबस जो रहेगी, building material, surveying, soil mechanics, यानी कि जो नॉर्मल सिलेबस रहता है वही रहेगा। हाइड्रोलिक्स हो गया, environmental engineering, structural engineering, concrete technology, then RCC design, steel design. तो ये तो हो गई आपके डिसिप्लिन के सब्जेक्ट। इसके अलावा बाकी जो सब्जेक्ट्स होते हैं reasoning, quant, general awareness and English, इसकी भी सिलेबस रहेगी। तो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर में के जो क्वेश्चन पेपर्स है, सारे पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ जाकर ज्वाइन कर सकते हो एंड वहाँ से सारे आप जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये थी Delhi Development Authority की नोटिफिकेशन की सारी डिटेल्स। इस नोटिफिकेशन की पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाली हुई है, आप वहाँ जाकर टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। एंड अप्लाई करने की डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ जाके अप्लाई कर सकते हो। इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना, आपके जो भी फ्रेंड्स प्रिपरेशन कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब की, उनके साथ इस वीडियो को शेयर करना। एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you.